और डॉक्टर Priyanka Maurya जी हमारे साथ हैं, जिन्होंने आज भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है। मैम, Poster Girl के नाम से आपको हर जगह दिखाया गया है, लेकिन अब आप भारतीय जनता पार्टी में हो, Congress के ऊपर एक बड़ा आरोप लगा रही हैं, क्या कहना चाहेंगी?
मैं ये कहना चाहूँगी कि मेरे चेहरे का इस्तेमाल करना बंद करिए Congress पार्टी को। और जो आपने ये झूठा स्लोगन दिया है यूपी की जनता को, यूपी की महिलाओं को, जो आप बरगलाने का कार्य कर रही हैं इस स्लोगन से कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, तो मैं यही कहना चाहूँगी कि आपकी अपनी पार्टी की महिलाएँ ही लड़ रही हैं और आप उस पर ध्यान नहीं दे पा रही हैं। तो ध्यान दीजिए कि किस तरीके से आपकी ही पार्टी में आपकी ही महिलाओं के साथ गलत हो रहा है। अगर आपने उसके खिलाफ आवाज़ उठाई होती तो शायद मेरा वो विश्वास नहीं टूटता। मैं समाज सेविका हूँ, डॉक्टर हूँ, पिछले पाँच छः साल से लगातार समाज सेवा कर रही हूँ, लोगों के बीच जा रही हूँ, उनकी परेशानियाँ सुन रही हूँ और जो भी मेरे रिसोर्सेज हैं उन्हें उसके अनुसार मैं उसका निवारण करने का भी पूरा प्रयास करती हूँ। लेकिन हम्म
प्रियंका जी, Congress का ये कहना है कि आपने लाइमलाइट पाने के लिए पूरा जो है प्रोपेगेंडा तैयार किया है।
आप Congress पार्टी से प्लीज़ ये पूछें कि क्या उन्होंने मुझसे पूछा था कि मैनिफेस्टो पे मेरा फोटो लगाएँगे। उन्होंने मेरे नेम और फेम का इस्तेमाल किया है। सोशल मीडिया पे मेरे 10 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। मैं डॉक्टर हूँ बाय प्रोफेशन। मेरे, मेरी जो पर्सनालिटी है एकदम क्लीन है। I have no criminal cases. मेरा ओबीसी समाज मेरे साथ खड़ा है, मेरी कम्युनिटी के लोग मेरे साथ खड़े हैं, मौर्य शाह के कुशवाहा सैनी महिलाएँ खड़ी हैं, क्योंकि मैं महिलाओं के लिए हमेशा आगे खड़ी रहती हूँ। तो मेरे फेस को सिर्फ इस्तेमाल किया गया है वोट बैंक के लिए। जब बात आई टिकट देने की तो मेरे सामने एक ऐसे पुरुष को ले आके खड़ा कर दिया जो एक महीने पहले जिसने पार्टी ज्वाइन की है। इस बात पे भी गौर करने की ज़रूरत है कि मुझे लोग कह रहे हैं कि Politics करते मुझे दिन ही कितने हुए हैं, तो मैं कहूँगी कि Politics या फिर तजुर्बा बाल सफ़ेद करने से या फिर समय देने से नहीं आता। मैं मेहनत से लगी हुई थी पिछले एक साल से, और जिसको इन्होंने एक महीने पहले ले आ करके इसी वादे के साथ टिकट दिया कि इसी वादे के साथ ज्वाइन करवाया कि उसे टिकट देंगे, उसका क्या तजुर्बा रहा Congress पार्टी के लिए। तो मैं एक साल से लगी हूँ, मेरी जैसी पता नहीं कितनी महिलाएँ, एक एग्जाम्पल भी दे दूँ, शीला मिश्रा जी पिछले तीस साल से लगी हुई हैं, क्या मिला और क्या दिया उन्हें Congress पार्टी ने। सिर्फ बात करने से काम नहीं चलेगा, आपने तो अपनी ही पार्टी की महिलाओं को मौका भी नहीं दिया लड़ने का। तो ये मात्र एक स्लोगन बन के रह गया, चुनावी स्टंट बन के रह गया कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। प्रियंका वाड्रा जी को ये समझना होगा कि किस तरीके से उन्हीं की पार्टी में महिलाओं के साथ अन्याय हो रहा है, गलत हो रहा है। उन्हीं की दी गई रिपोर्ट्स में मैं नंबर वन पे थी, लेकिन मुझे प्रमोट नहीं किया गया।
प्रियंका जी, कहा जा रहा है कि आपका चेहरा इस्तेमाल करने से पहले एक साइन भी आपसे करवाया गया था, एनओसी पे आपने साइन भी किया था, लेकिन बावजूद आप ये कह रही हैं कि सिर्फ इस्तेमाल किया गया, क्या कहना चाहेंगी?
किस तरह का वो एनओसी पेपर था वो आप लोगों के सामने वो प्लीज़ दिखाएँ, उसके बाद मैं उस पर टिप्पणी करूँगी, क्योंकि ये गलत है। जिस दिन मैनिफेस्टो रिलीज हुआ उस दिन मुझे पता चला कि मेरे चेहरे को इस्तेमाल किया गया है।
प्रियंका जी, आखिरी सवाल है, भाजपा आपने ज्वाइन की है, अब आगे की क्या रणनीति रहेगी, क्या भाजपा टिकट देगी आपको?
मैंने किसी इस तरीके के आश्वासन के साथ भाजपा नहीं ज्वाइन किया है। मैं डॉक्टर हूँ, पाँच छः साल से लगातार सोशल सर्विस कर रही हूँ, क्लिनिक रन कर रही हूँ, लोगों की मदद करती हूँ, अवेयरनेस प्रोग्राम चलाती हूँ हेल्थ पे, हाइजीन पे, और इसी तरह की अच्छी सोच, सामाजिक कार्य करने की सोच, राष्ट्रहित में कार्य करने की सोच के साथ मैं आगे बढ़ रही हूँ। और Politics ज्वाइन करने का सिर्फ एकमात्र मकसद था कि मैं अपने हैंड्स के दायरे को बढ़ा पाऊंगी, अपने रिसोर्सेज को बढ़ा पाऊंगी और संवैधानिक तरीके से, राजनीतिक तरीके से मैं लोगों के बीच जाऊंगी और उनकी मदद करूंगी। लेकिन जब मुझे लगा कि ये मौका मेरे मेरे साथ ही Congress पार्टी धोखा कर रही है, तो मैं किस तरीके से और महिलाओं की आवाज़ बनूंगी। तो मैं अपनी आवाज़ को बुलंद करते हुए मैंने Congress मैंने Congress पार्टी को छोड़ा है, बीजेपी का दामन थामा है और इन मैं सारी महिलाओं के साथ यही कहना चाहूँगी कि मैं आप लोगों के साथ हूँ। आप लोगों के ऊपर कोई भी अत्याचार हो, किसी भी तरह की परेशानी हो, आप हमसे जुड़िए, हम आप तक पहुँचेंगे और आपकी हर परेशानी का निवारण करने का पूरा प्रयास करेंगे।
तो ये थी प्रियंका जी, जिनका साफ तौर पर यह कहना है कि Congress पार्टी ने सिर्फ और सिर्फ मेरे चेहरे का इस्तेमाल किया है और शायद यही वजह है कि मुझे Congress पार्टी छोड़नी पड़ी और भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़कर ये साफ तौर पर जो महिलाओं की आवाज़ है उसको बुलंद करेंगी। वीडियो बाबूलाल के साथ अभिषेक पांडे, Daily Insider, लखनऊ।
यूपी और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए आज ही गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.